Hi everyone, welcome back to my channel. आज की जो वीडियो है वो हमारी CTET SCIENCE की है, ठीक है, और ये कंटेंट वाली है, पेडा-, पेडागोजी की ऑलरेडी अपलोडेड है, तो देख लेना। आपको इसमें क्या करना है, आपको इसमें कंप्लीट वीडियो देखनी है और जिसके नोट्स हैं वो आपको हमारे Telegram group H TET T G T science का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी और आपको हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है भाई, आपको ये वीडियो कंप्लीट देखनी है क्योंकि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगी, सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे इसमें मोस्टली जिनसे क्वेश्चंस आते हैं। तो देखो, माउथ, हम ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है कि हमारा जो डाइजेशन सिस्टम है, हमारी बॉडी का जो डाइजेशन सिस्टम है वो कैसे वर्क करता है। जब हम फूड को इंटेक करते हैं, ठीक है, इंटेक के बाद हमारा फूड किस किस प्रोसेस से गो थ्रू होता है, कहाँ कहाँ से गो थ्रू होता है हमारी बॉडी के अंदर, वो हमें पता होना चाहिए। सो माउथ क्या है, हमें बक्कल कैविटी जो माउथ को बोला जाता है। तो जब हम माउथ से फूड इंटेक करते हैं वो ओसियोफेगस से होके वो स्टमक में जाता है, स्टमक से वो दो पार्ट्स में, लीवर और पेनक्रीज में, अलग-अलग में, अलग-अलग पार्ट में होता है। फिर क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, फिर क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा और फिर हमारा जो वेस्ट है वो हमारा, अ, ड्रेन आउट हो जाएगा, ठीक है। सो जो वेस्ट ड्रेन आउट होता है उससे भी क्या है, हमारी बॉडी जो वाटर है ना वो भी एब्जॉर्ब कर लेती है हमारी बॉडी, ओके। सो ये था नॉर्मल, आगे इसको आगे पढ़ेंगे। न्यूट्रिशन क्या होता है भाई, न्यूट्रिशन हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। अब जो हम फूड इंटेक करते हैं उसका न्यूट्रिशन हम कैसे करते हैं हमारी बॉडी में, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे खाना इंटेक तो कर लिया हमें, लेकिन उससे न्यूट्रिएंट लिए या नहीं, ठीक है। सो क्या होता है भाई, इंजेशन होता है, मतलब हमने इंटेक किया फूड का और क्या किया, इनटू सिंपल जो intake of food material into simple ones, ठीक है। हमने छोटे-छोटे, क्या बोलते हैं कि हमें थोड़ा-थोड़ा खाना चाहिए। क्यों खाना चाहिए कि हम जितना थोड़ा पोर्शन लेंगे खाने का उतना ही क्या होगा, हम अच्छे से डाइजेस्ट कर पाएंगे। तो मेन क्या है, इंजेशन। इंजेशन के बाद क्या आता है भाई, डाइजेशन। अब डाइजेशन का क्या, डाइजेशन का क्या वर्क होता है, डाइजेशन का वर्क होता है ब्रेकडाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स फूड, यानी जो हम कुछ फूड ऐसे इंटेक करते हैं जिनको, अ, हम डायरेक्ट हम थोड़ा बड़ा-बड़ा कुछ खा थोड़ी ना सकते हैं। जैसे आप अगर बड़े बड़ा एक पोर्शन लोगे रोटी का तो वो आपके गले में जाके अटकेगा, कहीं ना कहीं तो अटकेगा आपको। अ, बाय टिथ, अ, जो प्रोसेस होती है हम उसको क्या करते हैं, ब्रेक डाउन कर लेते हैं। तो वही डाइजेशन के अंदर भी जाके क्या होता है, जो कॉम्प्लेक्स फूड होते हैं उनका ब्रेकडाउन होता है। फिर होता है एब्जॉर्प्शन, मूवमेंट ऑफ डाइजेस्टेड, ठीक है, जो, अ, फूड डाइजेस्ट हो जाता है उसकी मूवमेंट होती है। फिर एसिमुलेशन, यूटिलाइ-, अ, यूटिलाइजेशन ऑफ फूड प्रोडक्ट, ठीक है। फिर एजिशन, रिमूवल ऑफ वेस्ट, ये है बस। हमारा Msc chemistry चैनल है। अगर ये पीडीएफ किसी को मिल रही है तो वो भी देख सकते हैं भाई हम। और चलो अब आते हैं हम, चलो अब आते हैं बच्चों हम न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स, ठीक है। अब ह्यूमन बींग्स के अंदर न्यूट्रिशन का पार्ट देखो आप, न्यूट्रिशन वैसे वो हमने नॉर्मली पढ़ लिया, अब ह्यूमन के जैसे मैंने बताया था हमारी बॉडी कैसे कंज्यूम करेगी। Mouth intake of full food, food, ठीक है, माउथ से हमने फूड इनटेक किया। टीथ हमारे क्या काम करते हैं भाई, जैसे मैंने बताया आपको अभी, ग्राइंड करेंगे फूड को स्मॉल स्मॉल पोर्शन में, उसको हम जितना चबाएंगे, बोलते हैं पच्चीस या बार अपने फूड को एक, एक निवाले को चबाना चाहिए, ठीक है। टंग क्या करेगी भाई, रोलिंग, टंग का क्या काम होता है, रोल करती है फूड को, ठीक है, टेस्ट करती है, और क्या करती है, help to pushing down food from your, जो हमारे गले में जो ओसिफ-, ओसिफगस तक हमारी जो टंग है वो हेल्प करती है। फिर होती है स्वेलरी, स्वेलरी ग्लैंड्स होती है भाई, इसमें क्या स्लाइवा होता है, हमारी जो टंग होती है ना उसमें स्लाइवा जनरेट होता है, ठीक है। स्टार्च स्लाइवा क्या कर देगा भाई, शुगर में कर देगा। अब है ओसिफगस, जैसे मैंने ओसिफगस बताया आपको, taking food from mouth, mouth से क्या लेगा, स्टमक तक लेके जाएगा, ठीक है, बाय बाय पेरिस्ट पेरिस्टेलिटिक मूवमेंट से, ठीक है। Concentration and expansion of muscles of the, मतलब क्या है, एक बार जितना हम क्या करेंगे, हम जो फूड इंटेक करते हैं अगर वो थोड़ा सा भी क्या है भाई, अगर वो आपका लग रहा है कि आपने थोड़ा सा बड़े बड़े पोर्शन में ले लिया तो क्या होगा, जो ओसिफगस जो होती है वो हमारी जो नली होती है ओसिफगस, वो ऐसी शेप में तो वो कभी ऐसी होगी कभी वो ऐसी होगी, खाने के अकॉर्डिंग अपनी वो कॉन्ट्रैक्ट होती रहती है और एक्सपेंड होती रहती है। स्टमक क्या है भाई, जब स्टमक में खाना जाता है तो क्या होगा, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं जो क्या करेंगी, गैस्ट्रिक जूस सिक्रेट करेंगी, ठीक है। फिर गैस्ट्रिक जूस क्या है भाई, स्टमक में होते हैं ये, पेप्सिन, एचसीएल और म्यूकस। पेप्सिन क्या काम करता है भाई, पेप्सिन काम करेगा enzyme that break down proteins. Pepsin use होता है जो हमारे ये एंजाइम्स हैं जो हमारे जो प्रोटीन्स हैं फूड में से उसको ब्रेक डाउन करेंगे। और ये क्या है, मेक मीडियम एसिडिक, हमारे अंदर जो एचसीएल है वो इसका मीडियम क्या बना देगा, एसिडिक बना देगा। Pro protect inner lining of the stomach. अब क्या है, हमारे स्टमक में कुछ ऐसा खा ले जो हमारे स्टमक के लिए अच्छा नहीं हो, तो इसमें क्या है, एक लेयर बनी होती है वो आपको प्रोटेक्ट करती है। स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है भाई, इंटेस्टाइन एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन, ठीक है, glucose, fatty acid plus glycerol plus amino acid. अब स्मॉल इंटेस्टाइन देखो, लीवर और पेनक्रियाज जैसे मैंने बताया था दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। लीवर क्या सिक्रेट करता है भाई, बाइल जूस, और पेनक्रियाज क्या करेगी, पेनक्रिएटिक जूस। अब लीवर जो है हमारा, जो बोलते हैं किसी का लीवर ख़राब हो जाता है तो क्या होता है, वो खाने, उसको खाना का, खाने का भी मन नहीं होता है इस टाइप से। सो लीवर क्या है, बाइल जूस सिक्रेट करता है और स्टोर्ड इन गोल गा, गॉल ब्लैडर, ठीक है। और जो बाइल जूस है वो क्या हेल्प करता है हमारा इम्प्लीफिकेशन ऑफ फैट्स, ठीक है, फैट को इम्प्लीफाई करने में हेल्प करता है हमारा बाइल जूस। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होती है भाई, वीली, ठीक है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है इसमें। जो ये small intestine help in absorption of food into the blood, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो हेल्प करेगी जो हमारा फूड हमने इंटेक किया है उसको एब्जॉर्ब करने में हमारे ब्लड के अंदर, मतलब जो हमारे जो उसमें अच्छे न्यूट्रिएंट्स है वो तो एब्जॉर्ब कर लेगी स्मॉल इंटेस्टाइन, और जो वेस्ट है वो जैसे अनअब्जॉर्ब फूड है वो क्या है भाई, वो लार्ज इंटेस्टाइन का क्या काम है, जब हमारा फूड निकलने से पहले जो होता है लार्ज इंटेस्टाइन वाटर हमारा कंज्यूम कर लेती है। लार्ज इंटेस्टाइन वाइडर होती है भाई, ठीक है, और and shorter than small intestine, ठीक है। वैसे स्मॉल इंटेस्टाइन लॉन्ग होती है, लेकिन लॉन्ग तो होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, लेकिन वाइडर और शॉर्टर क्या होती है, लार्ज इंटेस्टाइन। अब आता है लाइट। लाइट क्या है भाई, light is a form of energy that provide sensation of vision. हम लाइट से क्या है भाई, विदाउट लाइट हम हम चीज़ों को विजिबल नहीं कर पा कर सकते। कुछ हम, कुछ क्या ह्यूमन बींग्स मोस्टली विजिबल नहीं कर पाते चीज़ों को अगर लाइट ना हो तो। जैसे दिन में हम सन की लाइट से देखते हैं, रात को हम बल्ब वगैरह हमारी लाइट से हम चीज़ें देखते हैं। हम उल्लू तो है नहीं, उल्लू जैसे रात को देख सकता है, हम हैं इंसान, ठीक है। तो some common phenomena associate with lights are image formation, image formation by mirror, twinkling of right, uh, stars, the beautiful color of a rainbow, bending of light by medium and so on. तो देखो ये फिनोमिना ही है भाई लाइट के, कि हम अपनी इमेज देख पा रहे हैं किसमें, मिरर में, वो भी एक क्या है, लाइट का फिनोमिना है। जो स्टार्स ट्विंकल होते हैं वो भी है, जो कलर बनता है रेनबो बनता है वो भी लाइट का ही कहीं ना कहीं उसमें है, क्योंकि सनलाइट जब एयर ड्रॉप पे पड़ती है, एयर ड्रॉप स्पेरिकल होते हैं, क्वेश्चन आता है एयर ड्रॉप स्पेरिकल होते हैं, तो वो भी एक फिनोमिना ही है, ठीक है। बेंडिंग ऑफ लाइट, जब एक मीडियम से लाइट बेंड हो जाती है वो भी क्या है, ये फिनोमिना है। अब नॉर्मली देखो हमने मिरर लिया, उसको हमने पॉलिश कर दिया यहाँ पे, ठीक है। और मिरर में हम इमेज तभी देख पाएंगे जब हमारा मिरर पॉलिश्ड होगा भाई। अब देखो जो चीज़ मिरर पे गिरेगी वो इंसिडेंट रे लाइट होगी, रे होगी, और जो उससे रिफ्लेक्ट होगी वो रिफ्लेक्टेड लाइट होगी। अब इन दोनों के बीच एक परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करेंगे, ये वाला एंगल थीटा आई हो जाएगा। थीटा आई इसलिए होगा क्योंकि आई क्या है, इंसिडेंट है, और थीटा आर क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्टेड। ये है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन।
When light strike surface and bounce back it is called reflection, ये डेफिनेशन है, ठीक है। इंसिडेंट रे क्या होगी भाई, जैसे मैंने आपको बताया, ray of light that falls on the surface is called, जो गिरेगी वो इंसिडेंट, जो रिफ्लेक्ट होगी वो रिफ्लेक्टेड रे। नॉर्मल क्या होगी, इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर ली भाई हमने परपेंडिकुलर, ठीक है, where the incident ray strike the surface point of incident, वही I R. अब लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन देखो फिर से, वही हमने एक ले लिया भाई सरफेस मिरर, हमने यहाँ से इसको कंप्लीट क्या कर दिया, हमने इसको कंप्लीट पेंट लगा दिया। अब देखो वही है, इस साइड से आपने आई डाली इंसिडेंट रे और फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गई, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया और फिर वो I R फिर से बना दिया, बस। अब इसमें लो क्या है, लो दो पॉइंट बताता है भाई, I is equal to R, जितना हमारी इंसिडेंट का एंगल होगा, जो रे गिर रही है उतना ही रिफ्लेक्टेड एंगल होगा। The incident ray, the normal at the point of incident and the reflected ray all lie in the same plane. ये भाई सभी एक प्लेन में लाई होंगे, जो इंसिडेंट रे है वो भी, नॉर्मल जो हमने परपेंडिकुलर वो भी, और जो रिफ्लेक्टेड रे है वो भी सेम प्लेन में हुए थे ना, इंसिडेंट और ये तीनों एक ही प्लेन में लाई। अब टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन देखो, रेगुलर रिफ्लेक्शन। रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होगा भाई, जब एक रे जा रही है, एक रे आई, ठीक है, एक रे रिफ्लेक्ट हुई, फिर एक रे आई, फिर एक रे, फिर एक रे, फिर एक रे, देखो एक रे आई रिफ्लेक्ट हुई, वन रे फिर से reflect, one ray, one ray, systematic way से रिफ्लेक्ट हो रही है, रेगुलर है। Reflection from smooth surface like that a mirror is called regular reflection, regular हो गया। अब इरेगुलर देखो, इरेगुलर में क्या होगा, हमारा सरफेस ही इरेगुलर होगा। इरेगुलर होगा तो ये इंसिडेंट रे आई, ये यहाँ गई, अब इस इंसिडेंट रे आई सेकंड वाली, ये वापस इधर गई, तो ये क्या है, इरेगुलर होगा। When all the parallel reflected from plane surface are not parallel, the reflection is known as diffused or irregular reflection. मैंने जैसे बता दिया आपको। Uneven of unpolished surface give irregular, ठीक है, पॉलिश्ड भी नहीं है भाई, और ये अनइवन है, ऐसे ऐसे है सरफेस और पॉलिश्ड भी नहीं है। अब देखो इमेज फॉर्म्ड बाय ये प्लेन मिरर। अब प्लेन मिरर से इमेज कैसे फॉर्म्ड होती है भाई, देखो एक्स एक्सिस लिया हमने यहाँ पे, अब ये थोड़ा सा अब आप नॉर्मल ही है, ठीक है, कुछ बड़ी इसमें वो नहीं है कि समझने की। देखो अब हमने एक्स एक्सिस ले ली, ठीक है, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे हमने एक लाइन ले ली, ठीक है। अब आप देख रहे हो कि ये हमने, अ, यहाँ पे हम सपोज करो आप खड़े हो यहाँ पे ए और बी पोजीशन पे, यहाँ पे आपका मिरर है, ये आपका मिरर है, ठीक है। अब क्या होती है भाई, जो सरफेस हम खड़े हैं ना, यहाँ से दो रे, रे आती, दो रे आई, एक रे तो क्या हो जा-, एक रे तो मिरर पे स्ट्राइक करेगी, ठीक है, इधर, और एक, एक रे क्या है वो वापस ही चली जाएगी, ठीक है। अब जो मिरर पे स्ट्राइक की इस रे ने, ये तो हो गया, फिर एक रे हमारी यहाँ से ये देखो ऑब्जेक्ट की तरफ आई, फिर ये रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है, इंसिडेंट रे आई, अब आपको पता है ये रे तो रिफ्लेक्ट होगी, दो रे आई है, एक ये वाली तो वापस चली गई, ये वाली यहाँ पे आ गई, लेकिन जो इमेज फॉर्म होगी ना वो पीछे की तरफ होगी भाई, इस पॉइंट पे, ए डैश पे, ठीक है। बस इतना ही समझने का है, आपका इमेजनरी ए डैश और बी डैश ले लिया हमने। अब करेक्टरिस्टिक ऑफ प्लेन मिरर देख लो, वर्चुअल होगी भाई ये और इरेक्ट होगी, ठीक है, वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी। Size of image is equal to size of object, जो जितना आपका साइज है उतना ही साइज आपको मिरर में दिखेगा। Formed as far as behind the mirror as the object is in, जितना पास में ऑब्जेक्ट के आप खड़े होगे इमेज उतनी दूर बनेगी। लिटरली लिटरली इन्वर्टेड है, इसका मतलब क्या है भाई, when image is formed in a mirror the light the left side of the object appear at the right side of the image and the vice versa, this is lateral inversion. आपका जो आपने अपना राइट हैंड अप किया है, ठीक है, आपने अपना राइट हैंड अप किया है तो मिरर में वो आपको लेफ्ट हैंड दिखेगा, वाई ये है laterally inverted. Dispersion of light क्या होगा भाई, डिस्पर्जन होता है किसी भी चीज़ का अलग अलग पार्ट में डिस्पर्ज हो जाना, मतलब अलग अलग स्पिल्ट हो जाना, फैल जाना, ठीक है। Phenomena of splitting of light into its constituent called dispersion of light. जैसे प्रिज्म में ही होता है ये भाई, हमारा प्रिज्म होता है वाइट क्रिस्टल कलर का डायमंड जैसा होता है, ठीक है। जब हमारी वाइट लाइट आती है ना प्रिज्म से, तो क्या होता है इसमें से ये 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 देखो, ये ये रेज जा रही है ना, जो रेज ऐसे रेज निकलती है, ठीक है। सो फॉर्मेशन ऑफ ऐसे ही same formation of rainbow due to dispersion of white light through water droplet. Rainbow की फॉर्मेशन कैसे होती है भाई, जब वाइट लाइट जो सनलाइट आती है, ठीक है, जब बारिश, रेनबो कब निकलेगा, बारिश आएगी, बारिश बंद होगी, बारिश बंद होने के बाद जो आ, हमारी ड्रॉपलेट्स कुछ रह जाती है हमारे इन्वायरमेंट में, तो उस पर जब सन की लाइट पड़ती है, सन की लाइट पड़ने के बाद वो डिस्पर्स हो जाती है उस ड्रॉपलेट से, सो रेनबो हमारा ऐसे रेनबो बन जाता है, बहुत सारे सेवन एट कलर का रेनबो बन जाता है। Passing of sunlight through a prism, ऐसे ही हम प्रिज्म से देख सकते हैं, ये आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो अपनी क्लास में। Spherical mirror, spherical mirror mirror क्या है भाई, mirror whose reflecting surface is curved, ठीक है, मतलब जिसका रिफ्लेक्टेड जो सरफेस है उसको हम कर्व कर दे, कर्व्ड में है वो, ठीक है। There are two type of spherical mirror, दो क, देखो एक तो इस टाइप का, ये कर्व है ना भाई, ये कर कर्व बोलते हैं हम इनको, ठीक है। कन्वेक्स मिरर हो गया, कनकेव मिरर। कन्वेक्स मिरर क्या होगा भाई, जिसकी शेप ये है, ठीक है, जैसे ये यहाँ पे है, और ये वाला क्या हो जाएगा, इसका ये वाला सरफेस कवर अप होगा, तो ये इन्वर्टेड होगी, इरेक्ट होगी, ये इरेक्ट इरेक्ट होगी, जैसे सीधी इमेज देगा ये, ठीक है। अब देखो प्रॉपर्टी से समझ लेना आप, ये इरेक्ट और इन्वर्टेड भी आपको क्लियर हो जाएगा। कॉन्केव मिरर है, reflecting surface is curved inwards, ठीक है, जो कॉन्केव है उसका रिफ्लेक्टिंग जो सरफेस है वो ऐसे कर्व्ड है, आप क्या है, इनवर्ड्स है, ठीक है।
कन्वर्जिंग मिरर, इसको कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। और कॉन्केव की क्या है, जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो आउटसाइड कर्व्ड है, ठीक है। डाइवर्जिंग मिरर है ये, कन्वर्ट नहीं करता ये, जो लाइट गिरेगी उसको डाइवर्ज कर देगा। यूज़ ऑफ कॉन्केव मिरर, अब देखो टॉर्च है भाई, आप जब टॉर्च ऑन करते हो, अगर वो एक ही डायरेक्शन में बीम की तरह अगर आपको वो दे तो क्या होता है कि आप कितने, आप कितने एरिया में देख पाओगे। लेकिन क्या है ये, सॉरी ये उल्टा बोल दिया मैंने, जैसे टॉर्च है तो टॉर्च की, टॉर्च की लाइट क्या होती है, कन्वर्जिंग, जैसे कनकेव कन्वर्ज हो गया ना, तो वो आपको, आपको ऐसी लाइट दे रहा है कि आप एक चीज़ को अगर एक तरफ आप टॉर्च को करते हो तो आप उससे चीज़ देख पाते हो, ठीक है। और जैसे व्हीकल की हेडलाइट्स हैं, ये सब कॉन्केव मिरर का एग्जाम्पल है। यूज्ड बाय डेंटिस्ट, डेंटिस्ट भी यूज़ करता है क्योंकि जो हमारा टूथ होता है वो स्मॉल होता है और हम अपने टूथ के जो छोटे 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 जैसे किसी को पायरिया वगैरह हो जाता है तो देख नहीं पाते, लेकिन जो डॉक्टर होता है ना, डेंटिस्ट, वो क्या करता है, वो उसके पास कॉन्केव मिरर होता है छोटा सा, वो लगाता है और वो देख लेता है कि आपकी कौन सी जो या आपका कौन सा टिथ या विजडम टूथ आपका अगर थोड़ा बहुत डिफेक्ट है तो वो देख लेता है। थर्ड प्रॉपर्टी देखो, use in shaving mirror also, concave mirror का यूज़ करते हैं। Use in concentrate sunlight to produce heat in solar furnace. अब जो सोलर फर्नेस हमारी ऊपर लगी होती है छतों पे, उनमें भी कंकेव मिरर का यूज़ किया जाता है लाइट को एक जगह पे कन्वर्ज, क्योंकि अगर कन्वेक्स कर लिया तो क्या हो जाएँगी, वो कन्वर्ज नहीं होंगी, वो डाइवर्ज हो जाएँगी, ठीक है। अब देखो कॉन्वेक्स की प्रॉपर्टीज़ देखो, convex mirror are used as a rear view mirror in a vehicle because they always give an erect those dimensions image, ठीक है। They have a wider field of view as they are curved outward, ठीक है। ये क्या है भाई, ये जो हमारे व्हीकल्स होते हैं और जिसमें हम हमारे बैक की जो साइड होती है उसको देखने में जो यूज़ करते हैं उनमें होता है। Are used at a blind turns on and on a point of merging traffic to facilitate vision of both side traffic, दोनों साइड के ट्रैफिक यू देखने में होता है, ठीक है। Use in shop as a security mirror, ठीक है, सिक्योरिटी मिरर की तरह यूज़ होता है जो ये शॉप्स होती हैं हमारी इनमें। अब हॉट एंड कोल्ड का चैप्टर देखो भाई, हॉट एंड कोल्ड, गर्म और ठंडा, ठीक है। Measure of degree of hotness और coldness of a substance is called its temperature. Temperature किसको बोलते हैं? Temperature is not about hot thing, temperature is also about cold thing. मतलब टेम्परेचर हॉट का भी देख सकते हैं कि इसका इतना डिग्री है और कोल्ड का भी देख सकते हैं कि इतना, इसका इतना माइनस डिग्री हो गया है, ठीक है।
The device that is used to measure the temperature of a substance is called thermometer. जिसको टेम्परेचर को हम थर्मामीटर भाई डायरेक्ट बुखार से ही लगा लो, थर्मामीटर यूज़ होता है बुखार नापने में, ठीक है। तो ये नहीं कि गर्म बुखार बुखार के लिए यूज़ होता है, वो आ, हमारी जो कोल्ड प्रॉपर्टीज़ देखनी हो हमें किसी सब्सटेंस की, उसमें भी यूज़ करते हैं। Measuring temperature two type of thermometer होते हैं भाई, क्लिनिकल थर्मामीटर, लैब वाला थर्मामीटर, ठीक है। क्लिनिकल थर्मामीटर क्या होगा भाई, वो हमारी बॉडी का टेम्परेचर के लिए यूज़ करते हैं। और लैब वाला क्या होता है, वो हम कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं कॉमन, उनको उन लैब वाला तो भाई देखो, जैसे मैंने लैब में तो मैं किसी भी चीज़ का टेम्परेचर मापने के लिए कि भाई इसका कितना है उसमें यूज़ करती हूँ, ठीक है, आ, करेंगे हम, ठीक है। रीडिंग ए थर्मामीटर, रीडिंग कैसे होती है थर्मामीटर के, temperature range of clinic thermometer होता है भाई thirty five degree Celsius to forty two degree Celsius, और लेबोरेटरी का होता है minus ten degree to one hundred ten degree Celsius. Unit होती है भाई Celsius. Normal body temperature thirty seven degree Celsius होता है। तो जो बुखार में आ, बता दें ना एक सौ तीन, एक सौ तीन डिग्री, ये डिग्री वाला सेल्सियस वाला नहीं होता है, ये फ़ारेनहाइट होता है, या हाँ या फ़ारेनहाइट ही होता है, केल्विन भी नहीं होता, फ़ारेनहाइट होता है। क्योंकि अगर डिग्री में 103 होता है, 100 डिग्री पे तो बुखार, 100 डिग्री पे तो वाटर क्या हो जाता है, बॉइल्ड होना स्टार्ट हो जाता है, तो मर ही जाओगे। सेल्सियस और केल्विन और फ़ारेनहाइट में यूज़, ठीक है। Precaution of for clinical thermometer, don't use a clinical thermometer for measuring the temperature of any object other than the human body. Human body के अलावा किसी चीज़ को थर्म, इस थर्मामीटर से यूज़ नहीं करना चाहिए। अवॉइड कीपिंग इन सन और नियर फ्लेम, सन से और भाई जो आग वगैरह से दूर रखो। अब देखो सी ब्रीज क्या होता है। सी ब्रीज आपको आपने पढ़ा ही है। The people living in coastal areas, जो पीपल कोस्टल एरियाज में रहते हैं वो इस फिनोमिना का आराम से आनंद उठाते हैं। During the day the land gets heated. क्या होता है भाई कोस्टल एरिया में जो रात के समय है जो भूमि है वो हमारी गर्म हो जाती है, हीट हो जाती है, ठीक है। फास्टर देन वाटर, वो वाटर से वाटर ज़्यादा टाइम लगाता है और क्या होती है जो जो भूमि है, धरती है, वो जल्दी हो जाती है। तो the air over the land, तो जो एयर है, जो हमारी जो एयर आएगी becomes hotter and rise up. तो क्या है भाई, अगर नॉर्मल सी बात है, आपका घर है कोस्टल एरिया के पास, ठीक है, पानी तो गर्म होने में टाइम लगा रहा है, लेकिन क्या है धरती जो है हमारी वो जल्दी गर्म हो जाती है, तो जो रे जो भी एयर आएगी ब्लो होके वो क्या होगी, होटर होगी भाई। The cooler air from the sea Rushes in towards the land to take it place. The warm air from the land move towards the sea, complete the cycle. The air sea is called a sea breeze. तो क्या होता है भाई, देखो वो ये एक प्रोसेस होती है। यहाँ से जो आपकी हवा जो यहाँ देखो, यहाँ वाटर ठंडा है, यहाँ जो लैंड है वो गर्म है, तो ये हवा इधर आई, ठीक है, फिर इसकी हवा इधर आई, तो ये एक साइकिल हो जाती है, ये साइकिल प्रोसेस है बस। सी ब्रीज कुछ नहीं है, साइकिल प्रोसेस है। अब लैंड ब्रीज देख लो, इसमें अपोजिट लगा लो, at night it is exactly the reverse, ठीक है। नाइट में क्या हो जाता है, वो डे का था मेरे हिसाब से, हाँ जी वो डे में था। डे में क्या होता है, डे में आपको गर्म हवा महसूस होगी, लेकिन रात को अपोजिट कैसे होगा? At night it is exactly the reverse, the water cools down more slowly than the land. जो वाटर है वो बहुत ही स्लोली अब कूल होगा, लो कूल होगा, लेकिन जो cool air from the land moves towards the sea, this is called the land breeze. So वो क्या है, कूल्ड एयर है, अब वो सी की तरफ जा रही है और सी की जो हॉट है वो कोल्ड की तरफ आ रही है। तो ऐसे इसकी एक साइकिल है, इधर से इधर आई, जब, जब पानी ज़्यादा गर्म नहीं था और लैंड गर्म थी, तब क्या हो रही थी भाई, जो इधर से इधर आ रही थी, ठीक है, और फिर इधर जा रही थी। ऐसे ही ये प्रोसेस है, बस साइकिल है यार, साइकिल ऐसे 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 ही जाती है ना साइकिल, एक बार इधर कर सकते हो आप, उसको रिवर्स भी कर सकते हो, बस कुछ नहीं है। एसिड्स और बेस, एसिड क्या होते हैं भाई, सोर इन टेस्ट होते हैं, ठीक है, ये अमल और अमल कुछ इस टाइप से होते हैं, हिंदी में नहीं पता। Sour in taste, सब substance that sour to taste are acidic in nature, ठीक है, जैसे खट्टे होते हैं, ठीक है, for example curd, lemon, orange juice, vinegar etcetera. Acid आ जाए तो समझ लेना खट्टा, बस सोर। बेसिस होते हैं bitter in taste, soapy nature, soapy जैसे साबुन जैसे सोपी सोपी। दो substance that are bitter to taste, ठीक है, कड़वे थोड़े, बिटर कड़वास थोड़ा बहुत होता है। Soapy to touch are basic nature. Baking soda, antacid, caustic lime, ये सारे बेस होते हैं, इनका एग्जाम्पल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इंडिकेटर क्या होते हैं जो हम यूज़ करते हैं इंडिकेट करने के लिए कि ये एसिड एसिड है या बेस है। Chemical that are use to check acidic और बेसिक नेचर, ये इंडिकेटर होते हैं, इंडिकेटर होते हैं। Indicator change the colour, change कर देंगे भाई कलर का, वो हमने एसिड और बेस का टीजीटी पीजीटी लेवल का पढ़ा हुआ है, देख लेना। नेचुरल इंडिकेटर क्या होता है भाई, turmeric, litmus, China rose petals, गुड़हल की, ये नेचुरल इंडिकेटर होते हैं। On the on one of the most commonly used indicator is litmus solution. Turmeric paste and China rose also natural indicator. Okay, okay भाई, China rose indicator become dark pink when an acidic substance is added to it and turns to green when basic substance. अब चाइना रोज रोज़ को आप ऐड करोगे, ठीक है, तो वो क्या दे देगा, डार्क पिंक दे देगा अगर वो एसिडिक होगा, और वो ग्रीन दे देगा अगर वो बेसिक होगा। तो ये आपको थोड़ा बहुत अगर आपको याद रखना है तो आ जाता है भाई कौन सा क्या देगा। Turmeric paste remain yellow in acid, change red in base. Acid में अगर uh, होगा, ठीक है, एसिड होगा और आप टर्मरिक पेस्ट डाल दोगे तो वो चेंज नहीं होगा, लेकिन बेस होगा तो वो रेड हो जाएगा, ठीक है।
Neutral substance, substance that are neither acidic और nor basic in nature are called neutral. Neutral substance don't affect the colour of, भाई न्यूट्रल ही हो गया। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन देखो, acid mix plus base, neutralization reaction, salt plus water. जब भी हमें न्यूट्रलाइज करना हो, सॉरी, जैसे हमें एसिडिटी हो जाती है तो हमारे पेरेंट्स क्या करते हैं, हमें बेस का दे देंगे, उससे क्या हो जाता है, हमारा जो एसिड है, एच सी एल है जो हमारी बॉडी में है, वो अगर ज़्यादा हो जाए तो उससे हमारी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगी। अगर हमें बेस की तरह कुछ भी जैसे सॉल्ट प्लस वाटर दे दें या जो भी है तो उससे हमारी एसिडिटी कम हो जाएगी। एंट स्टिंग, ठीक है, एंट स्टिंग से क्वेश्चन आता है भाई, एंट स्टिक फॉर्मिक एसिड कंटेन करता है, ये आ सकता है जो उसका एंट का जो डंक है ना वो। Effect of this acid is neutralize by rubbing moist baking soda और calamine solution that contain zinc carbonate. ये दो सॉल्यूशन अगर आप लगा लोगे, बेकिंग सोडा का और कैलेमाइन का, तो आपका जो एंट स्टिंग पे जो जलन होगी वो कम हो जाएगी, ठीक है भाई। इंडाइजेशन क्या है, milk of magnesia, magnesium hydroxide and antacid use to neutralize the effect of acid produce in our stomach. ये भाई अगर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दिए दिया जाता है हमें, अगर हमारे अंदर एसिड एसिडिटी बढ़ गई है तो वो हमें न्यूट्रलाइज कर देगी वो चीज़ जो हम लेंगे मैग्नीशिया। ओके, अब आती क्रॉप, ये भाई इंपॉर्टेंट है आपके, ये जीके का भी पार्ट है, जीके का भी पार्ट है, ठीक है। रबी क्रॉप और खरी खरीफ क्रॉप। रबी क्रॉप क्या होती है भाई, रबी क्रॉप होती है हमारी, रबी से आप याद रखना कि जहाँ भी रबी क्रॉप आ गई, जितनी भी छोटी नाम से जो होंगे, जैसे कि गेहूँ है, ठीक है, हमारा जौ है, ये जो छोटे छोटे नाम है ना, उस चना है, सरसों है, ये हमारे रबी रबी क्रॉप में आएंगे। और ये सभी हमारे अभी जो अभी जो मौसम चल रहा है, इससे याद रखना, अभी जो मौसम चल रहा है हमारा ठंड का, ठीक है, ठंड का, इस टाइम पे इनकी हम फसल उगाते हैं, ठीक है। लेकिन खरीफ क्रॉप क्या है, जो बड़ी बड़ी क्रॉप्स हो जाती हैं, जैसे कि भाई चावल है या फिर आपको लगा लो ज्वार है, तो crop that are that are sown in rainy season June to September, गर्मी के टाइम पे लगा लो। खरीफ, खरीफ मतलब ख़राब ख़राब लगा लो, गरम गरम, खरीफ मतलब खरीफ, रबी और खरीफ की, हाँ ठीक है। जैसे आप याद ही कर लोगे इसको, जैसे गर्मियों में क्या होता है, खरा खराब खराब महसूस होता है हमें, ठीक है, खरीफ क्रॉप्स, सोयाबीन, पैडी, मेज़, ठीक है, और ये इंग्लिश में ग्राम, पी, मटर वगैरह सारे हमारी अभी होंगे, ठीक है। जितना छोटा वर्ड समझ लेना हिंदी में, उतना ही वो हमारी रबी क्रॉप है। Basic crop production practice,
Basic crop production practice, preparing of soil, soil को प्रिपेयर करोगे, सोविंग, बीज को बोओगे, ऐड मैनुअल फर्टिलाइज़र, जो ये हमारी दवाइयाँ होती हैं वो ऐड करोगे, इरिगेशन करोगे, सिंचाई करोगे, प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स, ठीक है, जो भी खेत में ख़राब चीज़ें उग जाती हैं उनसे प्रोटेक्ट करोगे, हार्वेस्ट करोगे और स्टोर करोगे।
सेलुलर रेस्पिरेशन देखो भाई, it is the process in which food is broken down in the cell to release energy. Cellular respiration क्या होगा भाई, जब हमारी सेल में फूड का ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। अगर हमारी बॉडी को एनर्जी किससे मिलती है भाई, सेल हमारा फूड जो हम लेते हैं वो एनर्जी की फॉर्म में स्टोर होता है ना हमारे अंदर, सब में होता है। टू टाइप ऑफ होता है, एरोबिक एंड एरोबिक। एरोबिक क्या है वो देखो, it is a process of breakdown of food in the presence of oxygen. It occur in all organism. It lead to production of carbon dioxide, water and energy. ठीक है, जैसे ग्लूकोज लिया और वो क्या होगा, C O two plus water plus energy में, ठीक है। It is a process of breakdown of food in the absence of oxygen. Yeast, bacteria, human muscle cells etcetera. In yeast anaerobic respiration, ये याद करने का भाई, आप याद कर लेना, ठीक है। देखो अब ग्लूकोज है विदाउट ओ टू, वो ओ टू के साथ ही विदाउट ओ टू क्या होगी, alcohol plus C O two plus energy. During heavy exercise our muscles respire to provide energy to muscles. अब ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो क्या होती है, जो हमारी एनर्जी है वो हमें ज़्यादा चाहिए। This lead to accumulation of lactic acid that cause muscles cramps and then pain in body. जब ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं तो क्या होता है भाई, uh, ये लीड करता है एक लैक्टिक एसिड, जिसके कारण हमें मसल्स पेन होता है, क्रैम्प्स आ जाते हैं जैसे हम ज़्यादा एक्सरसाइज कर ले तो। Glucose without acid, without O two lactic acid, ठीक है। मटेरियल्स देखो भाई, मेटल नॉन मेटल का कंप्लीट चैप्टर करवाया हुआ है T G T P G T level का। मेटेरियल आर क्लासिफाइड, जो मटेरियल्स हैं वो दो में है, मेटल्स एंड नॉन मेटल में। Metal can be distinguished from non metal on the basis of their physical and chemical properties. हम भाई फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग हमने पीरियोडिक टेबल में इधर मेटल्स हैं, देखो एक सेकेंड, इधर मेटल्स हैं और इधर नॉन मेटल्स हैं और ये बीच वाले मेटलॉइड्स हैं, ऐसे डिस्क्राइब हमने किया हुआ है। मेटल्स फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी मेटल्स की, याद रखने की चीज़ें आपको। शाइनिंग होगा, मेटेलिक लस्चर होगा, ठीक है, ये लस्चर लचीलापन। जनरली हार्ड होते हैं, लेकिन hardness varies from metal to metal. Hardness भी वेरी करती है भाई मेटल टू मेटल, यानी कि सब भी होंगे। मेटल आर मेलेबल, मेलेबल होंगे ये, जब आप इनको एक हथौड़े से कूटोगे तो ये शीट की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएँगे, शीट की विदाउट ब्रेकडाउन, ठीक है। डक्टाइल होते हैं, डक्टाइल मतलब एक वायर में कन्वर्ट हो जाएँगे, ठीक है। Gold is highly ductile metal. Chemical properties of metal, chemical properties देखो, metal combine with oxygen to form metal oxide. जब मेटल है, कॉपर मेटल है हमारा, ओ टू के साथ फॉर्म किया तो ऑक्साइड बन गया। एल्यूमिनियम मेटल है, ओ टू के साथ किया एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन गया, ठीक है। एम्फोटेरिक रिएक्शन क्या होती है, विद एसिड प्लस बेस।
Most metal oxide are insoluble in water, ज़्यादातर ऑक्साइड क्या होते हैं भाई, वाटर में सोल्यूबल नहीं होते। If metal oxide are soluble they form alkali, अगर वो सोल्यूबल होंगे तो क्या है, वो एल्काइल, एल्कलाइल बना रहे हैं, ठीक है। एल्कलाइल बेस तो देखो एन ए टू ओ है, ये ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड है, और एच टू ओ में आपने इसको डाला तो ये क्या बना देगा भाई, एन ए एच बना देगा, बेस बना देगा ये, ठीक है। वैसे ही के टू बना दिया। अब देखो sodium potassium react with O two so keep in kerosene. अब आते हैं कि कौन से जो मेटल है उनको कैरोसिन में रखा जाता है, कि एन ए, अ, केरोसिन में रखने वाले मेटल पूछ लिए आपको, ठीक है। आपको दे दिया N A P B Z N M G, तो एन ए होगा। मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और लेड, ये क्या है भाई, kept in open. Reaction of metal with water, अब metal produce metal oxide plus H two on reaction with water. अब देखो magnesium, uh, does not react with cold water, जो मैग्नीशियम है भाई वो कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करता, ये आपको याद रखने की प्रॉपर्टी है। Aluminium, zinc, iron don't react with H two F. अब जो एल्यूमिनियम है, जिंक है, वो एच टू ओ से रिएक्ट नहीं करेंगे, बट रिएक्ट विद स्टीम, लेकिन ये स्टीम से रिएक्ट कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन, अ, उससे नहीं करेंगे भाई, वाटर से नहीं करेंगे। नॉन मेटल की देखो फिजिकल प्रॉपर्टी देख लो पहले तो। नॉन मेटल है भाई solid, liquid, gas at room temperature, three state में डिवाइड कर दिए। आयोडीन है नॉन मेटल, लस्चर है, ठीक है। Carbon as a allotropes which means it exist in different form, yes. Diamond is hard and graphite good conductor. Graphite जो हमारी पेंसिल की निब में होता है भाई वो ग्रेफाइट होता है और ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। मेटल एंड नॉन मेटल की प्रॉपर्टीज देखो, generally these are hard and lustre, ये हार्ड होते हैं, लस्चर होते हैं, ये सॉफ्ट होते हैं, नो लस्चर, ठीक है। They are malleable and ductile, इनको पीट पीट के एक सीट बनाया जा सकता है और एक तार के जैसे, जैसे कॉपर का तार होता है, गोल्ड के जैसे तार बना के ही हमारी रिंग्स बनती हैं। They are non malleable, non ductile, ठीक है। ये क्या है, ये भाई जब इनको पीटा जाता है, छेता जाता है तो ये <laughs> साउंड आता है इनमें, रिंगिंग साउंड, और इनमें नहीं आता है नॉन मेटल में। Good conductor of heat and electricity होता है, लेकिन पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। ये एक्सेप्ट होते हैं, इसमें एक्सेप्शन है, वो है ग्रेफाइट, ये नहीं है सभी हैं, वो हमने पूरे चैप्टर में किया हुआ, वो आपकी CTET के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। These react with oxygen to produce metal oxide which are basic in nature, ठीक है। These react with O two form non metallic oxide which are acidic in nature. अब रिएक्शन विद एसिड करेंगे, metal plus dilute acid, metal salt plus H two. Pop sound test, अब देखो ये पूछा जा सकता है, जब एसिड और बेस की, अ, अ, रिएक्शन होती है तो क्या होता है, वो एच टू निकलती है और एक पॉप साउंड आता है, ठीक है।
C U does not react with acid, dilute H two S O two, dilute acid. Aqua regia देखो भाई, freshly prepared concentrated H C L and concentrated H N O two in three ratio one. जब थ्री रेशो वन में हम ये जो एच सी एल कंसनट्रेटेड और एच एन ओ टू बनाते हैं उसको एक्वारीजा बोलते हैं, और it can dissolve even gold and platinum. कि ऐसी चीज़ बताओ जो गोल्ड को भी और प्लेटिनम को भी डिसोल्व कर ले, वो होता है एक्वारीजा का रीजिया जो है हमारा उसका formula. Reaction with base, metal react with base to produce H two gas. जब मेटल रिएक्ट करेगा एच बेस के साथ तो एच टू गैस प्रोड्यूस करेगा और इसमें पॉप साउंड आता है। Reaction of base is complex, वही जो मैंने आपको बताया है। इलेक्ट्रिसिटी में देखो दो, एक तो गुड कंडक्टर हो सकता है या पुअर कंडक्टर हो सकता है। Metal which allow electric current to pass through good, जो करंट को पास होने देगा वो गुड होगा और जो करंट को पास नहीं होने देगा वो ऑब्वियसली बैड कंडक्टर होगा। Which don't allow electric current वो पुअर। गुड लेम ये आएँगे आपके डायरेक्ट यही आएँगे, इन्हीं से पूछा जाएगा कि क्या लेमन विच टाइप ऑफ जो ये है गुड कंडक्टर की चार एग्जांपल दे दिए, गुड कंडक्टर क्या इसमें पुअर क्या। लेमन जूस भाई गुड कंडक्टर है, ठीक है, विनेगर गुड कंडक्टर है, acid solution base solution good conductor है, salty water tap water good solution good conductor है। पुअर में देखो coal tar, distil water, honey, vegetable oil, kerosene, ये बैड कंडक्टर है। ब्लड देखो, अ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, ए फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है हमारा blood. Solid component, liquid component, solid blood corpuscle और प्लाज्मा, ठीक है, लिक्विड प्लाज्मा। अब इनमें भी देखो आगे क्या कैसे डिवाइड किया भाई, आरबीसी है हमारी, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स हैं, ब्लड प्लेटेड प्लेटलेट्स हैं जो कहते हैं ना प्लेट गिर गई, डब्ल्यूबीसी है। अब इनकी प्रॉपर्टीज़ देख लो जो आएँगे। आरबीसी क्या करती है भाई, carries gas O two C O two and contain H B impose red colour to blood. अब देखो इसमें क्या है, रेड ब्लड सेल रेड होती है इन कलर और ये ऑक्सीजन कैरी करती है। ये ब्लड प्लेटलेट्स क्या है, ये हमें हेल्प करती है ब्लड क्लोटिंग हमारी बॉडी के अंदर ना हो। और डब्ल्यू बी सी हमारी एंटीबायोटिक टाइप में होती है, provide body deficiency by engulfing the germs and ये देखो भाई मैंने जैसे बताया एंटीबायोटिक होती है डब्ल्यू बी सी हमारी, जो हमें आ, हमारी जो अगर हमारी बॉडी की क्षमता अगर कम हो जाती है किसी बीमारी के कारण तो वाइट ब्लड सेल्स हमारी एंटीबायोटिक ये प्रोड्यूस करेंगे, हमारी बॉडी को आत्म निरोधक कुछ होती है, I don't know, मतलब निरोगी काया के लिए ये अच्छी होती है भाई। अगर डब्ल्यू बी सी गिर जाए तो आपको ज़्यादा बीमार होने लग जाओगे। एंटीबायोटिक होती है, हमारी क्षमता जो बीमारी से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है।
A yellow color fluid contain 90% water and 10% organic substance like plasma, proteins और ये इनऑर्गेनिक मिनरल साइंस है, ठीक है। ब्लड वेसल्स देखो भाई, एक तो आर्टरीज होगी, एक वेंस होगी। आर्टरीज क्या करेंगी, oxygenated blood from heart to body parts except pulmonary artery. Oxygenated blood करेंगी हार्ट से, हमारा हार्ट हमारा सिर्फ काम करता है भाई, पंपिंग के लिए हार्ट दिल नहीं है, हर काम हमारे माइंड से होता है, दिल से कोई काम नहीं होता, ठीक है। पंपिंग का काम होता है सिर्फ हार्ट का, ठीक है। <laughs> और, अ, वेन्स है भाई, डी ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया, एक डी ऑक्सीजनेटेड हो गया। ऑक्सीजनेटेड तो आर्टरीज लेंगी और डी ऑक्सीजनेटेड वेन्स के through, uh, blood from body part to heart except pulmonary vein, ठीक है। Also called distributing vessels, thicks and elastics होती हैं भाई और डीप सीटेड होती हैं। ये इसका अपोजिट होता है थिन, सुपरफिशियल, बस इतना ही था इसमें। अब देखो transportation in plants, there are two main conducting pathway in plants, xylem and phloem. Carries water and minerals from the roots. जो जाइलम का काम होता है क्या होता है, वाटर और मिनरल्स रूट्स से लेना, ठीक है, और अदर पार्ट ऑफ प्लांट को देना। फ्लोएम ये क्या करता है भाई, फोलियम ये करता है carries product of photosynthesis from leaves to other part of the, ये करता है लीव्स से लेता है और अलग-अलग पार्ट से देता है उसको, अ, जो भी उसका पार्ट्स में उसको चाहिए प्रोडक्ट वो देता है। नो एनर्जी is used, कोई एनर्जी यूज नहीं होती, एनर्जी इज यूज होती है फ्रॉम एटीपी, ठीक है। ये ट्राइफॉस्फेट एडेनिल कुछ होता है, triphosphate, yes. Transpiration is the process of loss of water as vapour from the aerial parts of the plant. अब देखो ग्लैंड्स हार्मोन्स फंक्शन आ गए। अब देखो ये याद रखने की है, पिट्यूटरी ग्रोथ हार्मोन होता है, थायराइड थायरोक्सिन होता है इसका हार्मोन, और भाई ये पैराथीर पैराथायरॉइड का पैराथायरोमिन हार्मोन्स होता है। अब देखो जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है रेगुलर ग्रोथ करती है भाई, ठीक है, रेगुलेट करती है हमारी ग्रोथ को, ग्रोथ हार्मोन होता है। जैसे हम किसी किसी की हाइट कम रह जाती है उसमें है ये। Control functioning of endocrine glands, ठीक है। और थायरोक्सिन क्या है भाई, control the metabolism rate, also bring balance growth. और पैराथॉर्मोन है control calcium balance of body, calcium की कमी ना हो। एड्रेनलिन है ये prepare body to for emergency. Pancreas insulin होता है hormone, control glucose level of the body. Test testosterone male hormone है भाई ये। ओवरीज ओस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन ये फीमेल हार्मोन्स है भाई। Control growth and development of male reproductive system ये फीमेल, ठीक है। ओ इट्स इट। तो ये था हमारा कंप्लीट PDF for CTET. I hope you like this guys and please share and subscribe my channel. And also बच्चों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, ठीक है, for CTET, so let me know in the comment section and it's from six to eight, ठीक है, आपको ये कंप्लीट कंटेंट है, आपको इसमें से आपका एग्ज़ाम हो ही जाएगा CTET science. Okay, thank you so much for watching this video. और हाँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको एमसीक्यूज़ भी मिलेंगे सीटेट के प्रीवियस के, साइंस के, कंटेंट के, ठीक है, पेडागोजी के भी, कंटेंट के भी। So don't worry about science. Okay, thank you so much for watching this video.